Hello everyone, in this video lecture I am going to talk about the reasons of root तो चले स्टार्ट करते हैं, first point is में The apex of root is covered by a thimble-like structure called root cap It protects the tender apex of root while making way through soil ठीक है, अब एक structure होता है, thimble-like structure है और वो किसको cover-up कर रखता है? वो root apex को cover-up करके रखता है और उसी को हम क्या आप कहेंगे? root cap हम उसको कहेंगे अब यह root cap क्या करता है? कि जो tender apex of root है, यानि कि root के जो mulain area होते है जो मतलब जब root जो है starting में initial stage जब उसकी होती है तब वो बहुत ज़्यादा soft होती है और उसको cover-up कौन करके रखता है? एक root cap उसको cover-up करके रखता है क्यों cover-up करके रखता है? क्योंकि जब वो tender apex of root है soil के inside growth कर रही होती है अंदर की तरफ बढ़ रही होती है soil से तब क्या होता है कि वो damage ना हो जाए तो इसलिए उसको root cap उसको protect करके रखता है as you can see here यह root है यह वाला और इसको किसमें protect कर रखा है? root cap ने इसको protect कर रखा है अब next point है इसमें above the root cap is reason of meristematic activity having small cells with dense cytoplasm अब root cap से उपर की तरफ एक reason होता है जिसे कहते है reasons of meristematic activity और इसी के अंदर क्या होती है कुछ small cells होती है और इन small cells के अंदर क्या होता है dense cytoplasm होता है ठीक है अब यहाँ पर इस reason के अंदर क्या होंगी basically meristematic cells होती है और वो जो meristematic cells है वो एक दूसरे के साथ इस तरीके से सटी हुई रहती है ऐसे और उनकी जो membrane होती है वो बहुत ज़्यादा या wall जो होती है बहुत ज़्यादा थेन होती है और इसके अंदर क्या होता है लगातार इनके अंदर division होता रहता है और बहुत छुटी छुटी सी cells होती है और इसके अंदर और inside क्या होगा इनके dense cytoplasm होता है Next point is, the part above the reason of meristematic activity is reason of elongation where cells undergo elongation and enlargement to increase the length of root. अब इसके अलावा, meristematic activity जो है, इसके उपर एक और reason होता है, इसके above part पर. Meristematic activity के above part पर एक reason होता है, जिसे कहते हैं, reason of elongation. और यहां पर क्या होती है, यहां पर ऐसी कुछ cells होती है, जिनके अंदर क्या होगा, जो enlargement के लिए चली जाती है. और उनके अंदर क्या होगा, जब वो enlargement कर लेंगी, तो वो किसमें help करेंगी? Root की length को बढ़ाने में, यानि कि root की length को increase करने में ये help करती है. ठीक है, यह वाला reason है, और इसी reason पर, यह reason है, इसी को कहेंगे, reason of elongation इसको कहेंगे, और इसी के अंदर कुछ ऐसी cells होती है, उनके अंदर क्या होगा, उनके अंदर elongation होता है, और elongation जब उन cells के अंदर होगा, उन particular cells के अंदर जब ऐसा elongation होगा, तो वो जो elongation है, वो root की length को increase कराने में help करेंगी, और इसी को क्या बोलते है, reason of elongation, और यह किसके एवाब होता है, यह होता है, reason of meristematic activity के उपर, और reason of meristematic activity किसके उपर है, यह root cap के उपर है, और root cap क्या कर करती है, इस root को protect करने का काम करती है, next point is, reason of maturation contain root hairs that help in absorption of water and minerals, अब इसके उपर एक और reason होता है, इसके उपर यह वाला reason होता है, जब root के अंदर ज्यादा ग्रोथ हो जाती है, तो वो किसमें बदल जाएगा, reason of maturation में convert हो जाता है, और इसके उपर क्या होते है, कुछ root hair यहा हो जाते हैं, और यह जो root hair है, वो क्या करेंगे, soil से water and minerals को absorb करेंगे, और absorb करके plant में forward, यह जो stem है, और जो leaves बगएरा है, उनके अंदर यह forward कर देंगे, ठीक है, अब next, इसमें point आ जाता है, modification of roots, तो roots में आपको पता है, कि root का basically work क्या होता है, कि root water को और minerals को soil से absorb करते हैं, में उपर की तरफ forward कर देते हैं, यह तो इनका एक basic work है, या main work है, roots का, यह main work हो गया, बट अगर root इसके अलाबा कुछ और work अगर कर रही है, तो उसको हम कहेंगे, modification of root हम उसको कहेंगे, तो इसमें किस तरीके से इनके अंदर modification हो सकता है, एक तो food को store करने में, root का modification हो सकता ह कुछ ऐसी roots होती है, वो swell up हो जाती है, फूल जाती है, और swell up हो कर क्या करती है, अपने अंदर starch को store करके रखती है, और वो जो starch आगे plant को help करता है, तो यह इस तरीके से यहाँ पर, तो यह भी क्या, एक तरीके का modification of root हो गया, next इसमें आ जाता है, nitrogen fixation में, कि कुछ जो pulses होती है, उनके अंदर जो roots मिलती है, उनकी इसे कोई pulse का पौदा है, किसी दाल का पौदा है, इसके अंदर ऐसे nodes होती है उन roots में, और उन roots के अंदर रहता है, एक rhizobium नाम का bacteria, और वो जो rhizobium नाम का bacteria है, वो क्या करता है, nitrogen fixation में help करता है, तो यह भी root क्या है, एक्स्ट्रा व aeration and support, तो कुछ ऐसी roots होती हैं, जो कि respiration में help करती हैं, और उसे कहेंगे aeration, और साथी साथ support देने में, plant को सीधा खड़ा रखने में भी help करती हैं, तो यह इनके क्या होगे roots के modification हो गए, अब हम इनके आगे points को समझ लेते हैं, फ्रस्ट इसमों point पताया गया है, tap root of carrot, turnip and adventurous roots of sweet potato get swelling to store food, अब देखो यह क्या करती हैं, कि जो tap root होती हैं कि इसकी carrot की और turnip की, और sweet potato की कैसी root होती है, adventurous roots होती हैं, और यह कैसी हो जाती हैं, swell up हो जाती हैं, बहुत ज़्यादा फूल जाती हैं, swell up हो जाती हैं, और swell up क्यों हो जाती हैं, क्योंकि इनके अंदर क्या होता है, food store हो जाता है, और food store होगा, और plant को इस तरीके से help करती हैं, तो इनके अंदर क्या होगा, food को अपने अंदर store करके रखती हैं, और इस यह भी क्या है, एक तरीके का modification of root है, यह हमने अभी आपको समझा भी दिया अब next इसमें बात आती है तो इसका next point है वो है prop root of banana and distilled root of maize and sugarcane have supporting roots coming out from lower portion और lower node of stem ठीक है तो prop root तो आप समझी गए होंगे prop root कैसी होती है जो stem से निकलती है उन्हें prop root कहते हैं तो यहां पर यह जो root से कहां से निकल रही होंगी बनयाइण tree से निकल रही होंगी बनयाइण tree के stem से जैसे कोई यह बर्गत का पोधा है और यहां से stem से कुछ hair-like structures लंबे-ंबे से निकले हुए दिखाई देते हैं और इनकों क्या कहेंगे prop root कहेंगे और यह जो prop root होती है वो supporting roots होती है यानि की mechanical support देने का काम करती है इसके अलावा दूसरी बात यहाँ पर क्या आ जाती है कि जो sugar cane है और maze है इनके जो lower portion होते हैं आपको पता है कि plant का plant का stem होता है उसके अंदर क्या होती है inter nodes और nodes होती है तो जो last node होती है इनकी जो lower portion वाली nodes होती है वहाँ से क्या निकलती है कुछ fibrous root like structures निकलती है कुछ इस type की roots निकलाती है और यह जो roots है यह भी plant को support देने का काम करती है भी कैसी होती है supporting roots होती है और यह किसमें निकलेंगे maze और सुगर cane में next point इसमें आ जाता है in rhizophora nematophores help to get oxygen for respiration as it grows in swampy areas अब इसके अलावा एक होता है plant उसका नाम होता है rhizophora यह rhizophora कैसी जगे पर होता है जहांपर swampy areas होते हैं या marshy area यानि कि जो दल्दली इलाके होते हैं वहाँ पर यह rhizophora नाम का plant हो जाता है और यह जो rhizophora यह suppose कीजिए कि यह क्या है soil है और इसके अंदर क्या है यह roots है इस particular plant की और इसमें से जब यह roots बहुत ज़्यादा mature हो जाती है तो यह बाहर की तरफ निकल आती है यह इस तरीके से बाहर की तरफ निकल आएंगी और इसी को हम क्या बोलते है निमेटो फोर्स कहते है क्या बोलते है इनको निमेटो फोर्स कहते है और यह निमेटो फोर्स क्या करते है कि यह environment से oxygen को लेंगे और respiration के लिए यानि कि respiration में help करते है यह environment से oxygen को लेते है निमेटो फोर्स और respiration में help करते है तो इस तरीके से आपका ये वाला topic खतम हो जाता है जिसमें हमने discuss किया था reasons of root and modification of roots तो मेरे I hope कि ये आपको समझ में आया होगा Thank you students, आज के इस video lecture को हम यही पर stop करेंगे Next video lecture में हम Mr. M को समझाएंगे